नमस्कार विद्यार्थियों, Gyanodaya academy Hanumangarh junction के इस यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। जी हाँ, आज आपके लिए लेके आया हूँ राजस्थान हाई कोर्ट की वैकेंसी के बारे में। और राजस्थान हाई कोर्ट में जो ldc की वैकेंसी आई है, और यहाँ आप देख सकते हैं कि ये वैकेंसी 19 मार्च को ये वैकेंसी का विज्ञापन आया है और बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। कुल 1760 पदों पर ये वैकेंसी आई है। और आप देख सकते हैं राजस्थान उच्च न्यायालय में कनिष्ठ न्यायिक सहायक यानी जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट और उसके अलावा junior assistant clerk grade second की ये वैकेंसी आई है। और इसमें आपको मैं बताना चाहता हूँ कि ऑनलाइन इसके फॉर्म कब भरे जाएँगे, कितना शुल्क है, आपकी शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए, आपकी एज क्या है, इन सब के बारे में डिटेल में आपको बताऊंगा। तो जल्दी से आप अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटि बेल बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आइए बात करते हैं इस वैकेंसी के बारे में। देखिए, आप देख सकते हैं रिक्ति रिक्तियों की संख्या व आरक्षण के बारे में यहाँ पर बताया हुआ है। एक तो राजस्थान संलग्न नंबर वन में देख सकते हैं, राजस्थान उच्च न्यायालय हेतु कनिष्ठ न्यायिक सहायक में लिपिक ग्रेड द्वितीय और कनिष्ठ सहायक की ये वैकेंसी निकाली गई है। और ये दोनों के लिए गैर सूची नॉन टीएसपी और टीएसपी दोनों एरिया के लिए वैकेंसी निकाली गई है। आइए अब बात करते हैं अनुसूचित क्षेत्रों हेतु आरक्षित पदों के बारे में। इसमें देखिए, अनुसूचित क्षेत्र में पाँच परसेंट पर अनुसूचित जाति, पैंतालीस परसेंट पे अनुसूचित जनजाति और उसके अलावा अनुसूचित क्षेत्र के विशेष जो पचास परसेंट वर्ग हैं वो भरे जाएँगे। इसमें मेन मेन टॉपिक्स की अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो अपने इसमें बात करते हैं। देखिए, महिलाएँ हैं, दिव्यांगजन हैं, उत्कृष्ट खिलाड़ी हैं, उन सब के लिए इसमें पूरी डिटेल दी हुई है। और इसमें हम बात करते हैं, हाँ जी, वरीयता की। देखिए, महत्वपूर्ण नोटिस में इसके अंदर हमें ये बताया गया है कि चयन हेतु सफल अभ्यर्थियों की मेरिट लिस्ट में अगर उनका लिखित परीक्षा और कंप्यूटर की परीक्षा में जो अर्जित कुल प्राप्तांक हैं यानी टोटल जो नंबर हैं उसके अनुसार उनको जो वरीयता दी जाएगी जब सिलेक्शन हो जाएगा, तो सबसे पहले राजस्थान उच्च न्यायालय, उसके बाद राजस्थान राज्य न्यायिक अकादमी, तीसरी वरीयता ये देंगे राजस्थान राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण, चौथी जिला न्यायालयों में देंगे और पांचवी जो देंगे वो है जिला विधिक सेवा प्राधिकरण यानी कि तालुका विधिक सेवा समिति व स्थायी लोक अदालत में ये आपको वरीयता देंगे। यानी आपके सिलेक्शन होने के बाद इस क्रम में ही आपको ज्वाइनिंग दी जाएगी। अभ्यर्थियों का आवेदन करते समय जिला न्यायालय क्षेत्रों के नाम में से किन्हीं पाँच न्यायालयों को प्राथमिकता देनी है। यानी आपका सिलेक्शन हो गया तो हाई कोर्ट में वैसे तो हो जाएगी, लेकिन आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग पाँच आपको वरीयता देनी है, उन पाँच में से आपको कहीं ना कहीं ज्वाइनिंग दी जाएगी। गैर अनुसूचित जो नॉन टीएसपी एरिया के आवेदक जिलों का चयन करते समय अनुसूचित क्षेत्र टीएसपी के जिलों का चयन हम नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अगर हम नॉन टीएसपी के हैं तो टीएसपी के जिलों का हम चयन नहीं कर सकते हैं। अब इसमें आगे देखिए, देख अपने बात करते हैं न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता की। देखिए high court, Rajasthan high court LDC की अगर न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो ये कह रहा है कि आपको कम से कम किसी भी यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होना ज़रूरी है, यानी आपकी बीए बीए है या फिर एम एम ए एम एस सी है, बी एस सी है, ये क्लियर होनी चाहिए, ग्रेजुएट होना आपका ज़रूरी है। राष्ट्रीयता भारत के, नेपाल के अगर हम बात करें कौन कौन फॉर्म कर सकता है, भारत का नागरिक हो, नेपाल या भूटान का प्रजनन हो, प्रजाजन अगर वो हो तो वो इस इस वैकेंसी में फॉर्म फिल कर सकते हैं। अब बात करते हैं इस वैकेंसी की एज की, कितनी एज। देखिए इसकी एज 18 साल से शुरू होकर 40 साल तक है और ये 40 साल की एज 1 जनवरी 2021 तक के लिए काउंट होगी, यानी 1 जनवरी 2021 को आप 40 साल के हो जाए। देखिए और उसके साथ साथ ही कुछ छूट भी दी गई है। इस छूट में बात करें तो देखिए फर्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं हम, the upper age limit shall be relaxed by, ये कह रहा है अपर 40 साल है लेकिन 5 साल की यहाँ पर छूट दी गई है और ये छूट दी है शेड्यूल कास्ट यानी एससी, शेड्यूल ट्राइब यानी एसटी, एससी एसटी और एससी एसटी के साथ साथ अदर बैकवर्ड क्लास ओबीसी और मोर बैकवर्ड क्लास या और वुमेन कैंडिडेट है उन्हें 5 साल की छूट, यानी 45 साल तक एससी एसटी ओबीसी और वुमेन जो है अगर उनकी 45 साल तक की एज है तो वो इस फॉर्म को फिल कर सकती है। एज के साथ अपने अब बात करते हैं इसके, देखिए करेक्टर सर्टिफिकेट आपको ज़रूरी है। ऊपर स्पष्टीकरण में आप देख सकते हैं अंतिम बार जब ये वैकेंसी आई थी तो 2015 के अंदर आयोजित की गई थी लिपिक भर्ती और 2017 में की गई थी, उसके बाद 2018, 19, 20 में क्योंकि नहीं आई है, 20 अभी शुरू हुआ है, इसीलिए आयु में इतनी छूट दी गई है। सेवा में सीधी भर्ती के अभ्यर्थी का चरित्र ऐसा होना चाहिए जो उस सेवा में नियोजन के लिए अहित हो। आप अगर कर रहे हैं तो ग्रेजुएट के साथ आपको कंप्यूटर नॉलेज तो होनी चाहिए, उसके साथ साथ आपको करेक्टर सर्टिफिकेट भी चाहिएगा जो छः माह से अधिक पुराना नहीं होना चाहिए। यानी कि आप जब करेक्टर सर्टिफिकेट बनाओगे लिखित परीक्षा के बाद ज्वाइनिंग के समय तो छः महीने से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। परीक्षा शुल्क की बात करते हैं, आपको परीक्षा शुल्क अगर है तो अगर देखिए सामान्य, आर्थिक रूप से कमजोर, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग व अन्य राज्य के आवेदक के लिए पाँच सौ रुपये का चालान कटेगा, आपको जमा करवाने पड़ेंगे। और एस सी एस टी या दिव्यांगजन के लिए साढ़े तीन सौ रुपये आपको फिल करने पड़ेंगे इसके लिए। परीक्षा शुल्क की वापसी, परीक्षा शुल्क की वापसी से संबंधित किसी दावे पर विचार नहीं किया जाएगा और न ही परीक्षा शुल्क को किसी अन्य परीक्षा हेतु आरक्षित किया जाएगा। आगे हम बात करते हैं परीक्षा की स्कीम की। देखिए इसमें जो सेक्शन ए की बात करते हैं, जो सेक्शन ए होगा यानी पहले जो आपका रिटन टेस्ट होगा उसमें पार्ट ए में हिंदी जो कि 100 नंबर की आएगी, पार्ट बी के अंदर इंग्लिश आएगी वो भी 100 नंबर की आएगी, और पार्ट सी आपका जनरल नॉलेज का होगा ये भी 100 नंबर का ही आएगा। एस सी एस टी और जो फिजिकली हैंडीकैप है उनके लिए 120 नंबर लेने इसके लिए ज़रूरी है, यानी 120 का मतलब 300 मार्क्स का ये जो पेपर होगा तो उसमें 40% उनके लिए ज़रूरी है, और अदर कैंडिडेट के लिए 135 नंबर इसके इस वैकेंसी में लेने ज़रूरी है।
यानी 300 में से मिनिमम 135 मार्क्स आपके आने चाहिए, तभी आपको लिखित परीक्षा के बाद आपको स्पीड टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। लिखित परीक्षा के आयोजन में each part shall have 50 multi, इसमें 50 क्वेश्चन होंगे, एक क्वेश्चन आपका 2 नंबर का होगा तो 100 नंबर का एक पार्ट हो गया। और जो आपका ये जो रिटन टेस्ट होगा थ्रू ओ एम आर शीट पे ये टेस्ट आपका लिया जाएगा। और दे देखिए इंपॉर्टेंट चीज़ जो है ध्यान में रखने वाली वो ये है, देयर शिल नो नेगेटिव, इस आपके इस पेपर में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है विद्यार्थियों। इसका मतलब बहुत अच्छा चांस है, अगर आपके कुछ क्वेश्चन नहीं भी आते तो आप उसको फिल कर सकते हैं, कोई नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं है, ध्यान देने वाली बात है। अब बात करते हैं सिलेबस की, रिटन टेस्ट का सिलेबस क्या होगा। देखिए पहले हिंदी की बात करते हैं। हिंदी में संधि, संधि के भेद और संधि विच्छेद, समास, समास के भेद, विग्रह और समासिक पदों की विवेचना, उपसर्ग, प्रत्यय, पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, अनेकार्थक शब्द, शब्द युग्म, संस्कृत शब्द, शब्द शुद्धि, वाक्य शुद्धि, वाच्य, वाक्यांश के लिए एक शब्द और मुहावरे और लोकोक्तियाँ आपके आएंगी हिंदी में। हर एग्जाम में यही पैटर्न रहता है। हिंदी नॉर्मल वही है जो व्याकरण आती है, आप इसकी एक अच्छी तैयारी कर सकते हो। अगर मैं बात करूं इंग्लिश की तो आप इंग्लिश में देख सकते हैं improvement of sentences, tense, sequence of tense, active passive voice, direct indirect, और ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंसेस में assertive to negative, interrogative, exclamatory और vice versa. Article, determination of preposition का यूज़ है, आपके डिग्रीज दी हुई है, एग्रीमेंट है, डिग्रीज ऑफ एडजेक्टिव, कनेक्टिव्स और रॉन्गली यूज वर्ड को भी आपको ध्यान में रखना है। सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है सिनोनियम और एंटोनियम्स, हमें ज़रूर पढ़ने हैं। इसके साथ साथ वन वर्ड सब्सटीट्यूशंस हैं, prefix suffix, suffix, prefix suffix मतलब उपसर्ग और प्रत्यय, confusable word, idioms and phrase, मुहावरे वगैरह भी आपके इंग्लिश में पूछे जाएंगे। जो ग्रामिकल जो पोर्शन होता है वही इसमें दिया हुआ है। और जनरल नॉलेज की अगर मैं बात बात करूं तो देखिए सबसे पहला टॉपिक दिया करंट अफेयर्स। हमें इसका पेपर होगा तो इस साल की कम से कम अक्टूबर 2019 से लेकर के जो करंट है वो आप पढ़नी शुरू कर दीजिए। Geographical and natural resources, geography आपसे पूछी जाएगी जीके के अंदर, और history and culture of Rajasthan, Rajasthan का कल्चर और राजस्थान की हिस्ट्री भी हमें इसके लिए पढ़नी पड़ेगी इसके जीके के पोर्शन में। सेक्शन बी की बात करें, अगर आपका रिटन टेस्ट क्लियर हो जाता है, और जैसा कि आप जान चुके हैं कि एस सी एस टी के लिए दिव्यांगजन उनके लिए 120 नंबर और बाकी के लिए 135 नंबर लेने हैं, तो उसके बाद एक टाइपिंग टेस्ट होगा और आप इसमें देख सकते हैं टाइपिंग टेस्ट कंप्यूटर पे होगा और the computer test speed and efficiency test आपका होगा। पहला जो पेपर है वो कह रहा है उसमें हिंदी या इंग्लिश कोई भी आप टाइपिंग ले सकते हैं, 5 मिनट का टाइम मिलेगा और इसके मैक्सिमम मार्क्स 25 नंबर का ये है। 25 में से minimum marks S C S T के लिए 20 नंबर और अदर कैंडिडेट के लिए साढ़े बाईस नंबर इसमें लेना जरूरी है। पेपर जो सेकंड है इसी स्पीड में एफिशिएंसी टेस्ट भी चेक किया जाएगा जो कि 10 मिनट का होगा। मैक्सिमम मार्क्स 50 है, 50 में से एस सी एस टी और फिजिकल जो हैंडीकैप कैंडिडेट है उनको 20 नंबर लेने जरूरी है, बाकी को साढ़े बाईस नंबर इसके लिए लेने जरूरी है।
गति व दक्षता परीक्षा की अगर मैं बताना चाहूँ, स्पीड जो आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, the font of computer shall be Kurti Dev में होगा, देख सकते हैं zero one zero. Hindi and English के लिए वो होगा कैलिब्री फॉन्ट साइज आपको मिलेगा। मिनिमम स्पीड आपकी जो होनी चाहिए वो एक घंटे में आठ हज़ार आठ हज़ार की वर्ड की, यानी आठ हज़ार लेटर आप टाइप कर सकें एक घंटे के अंदर, इतनी स्पीड आपकी होनी ज़रूरी है। बात करते हैं एफिशिएंसी टेस्ट की। May be taken on word processing software, software के अकॉर्डिंग टेस्ट चलेगा और आपको एफिशिएंसी के अकॉर्डिंग उस टेस्ट को करना होगा। नोट में बात देखिए क्या है, merit of successful candidate for selection shall be on the basis of total marks obtained. जितने आपने रिटर्न में और टाइपिंग टेस्ट में मार्क लिया उनके अकॉर्डिंग मेरिट बनेगी और उस मेरिट से ही सिलेक्शन होगा। Those candidate who secure minimum 45 marks and 40 marks in case of schedule caste. देखिए अदर के लिए टोटल 45 मार्क्स और एस सी एस टी के लिए 40 मार्क्स चाहिए। अगर आपने ये ली, अगर आपके पास आ गए हैं तो ये क्या कह रहा है कि written test shall be eligible for appearing type, तो ही आप टाइपिंग टेस्ट के लिए क्वालिफाई होंगे, अदरवाइज आप क्वालिफाई नहीं हो पाएंगे। कैटेगरी वाइज अगर वैकेंसी देखें तो five types of the number of vacancies, जितनी वैकेंसी हैं उनके कम से कम पाँच गुना को टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। उसके बाद हम बात करते हैं इसके टाइमिंग की। देखिए फॉर्म फिल करने की तिथि, ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि जो है वो 30 मार्च से शुरू हो चुकी है दोस्तों। आज 1 अप्रैल है, 30 मार्च से सोमवार से शुरू हो चुकी है और ये 27 अप्रैल को 5 बजे तक ये रहेगी। ऑनलाइन परीक्षा शुल्क जमा कराने की तिथि जो है वो 28 फरवरी, एक दिन एक्स्ट्रा मिल रहा है आपको, तब आपको ध्यान में रखना है, चूकना नहीं है, इसको ध्यान में रखें आप, कहीं ये डेट चली ना जाए। और उसके बाद ये जो निर्देश हर किसी में होते हैं आप देख सकते हैं। परीक्षा का स्थान और माह जिला मुख्यालय पर आयोजित ये कराने जाने की संभावना है कि इसको जिला मुख्यालयों पर करवाएं और सूचना हमें दे दी जाएगी। अनापत्ति प्रमाण पत्र भी हमें देना होगा। राजस्थान राज्य पंचायत समितियों, जिला परिषद या सार्वजनिक क्षेत्रों के उपक्रमों में हमें अनापत्ति प्रमाण माना जा सकता है। प्रवेश पत्र वेबसाइट से हमें डाउनलोड करने होंगे और इसकी जो आंसर की है वो पेपर के बाद जो हाईकोर्ट की जो ये साइट है एच टी टी पी आप देख सकते हैं, उसके बाद W W W dot S C Raj dot nic dot in से हम इसके आंसर की पेपर के बाद हमें प्रोवाइड करवा दी जाएगी। आगे अपने बा, हम बात करते हैं इसके राजस्थान उसने कनिष्ठ सहायक की रिक्तियों की बात करते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कनिष्ठ सहायक की जो टोटल वैकेंसीज हैं वो दो सौ अड़सठ हैं। कितनी है वो टोटल? 268 कनिष्ठ सहायक की वैकेंसीज हैं। इसमें अदर अदर विज्ञप्ति दी हुई है, आप देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप। आप अगर मान लीजिए अगर आपको आपको देखना है कि कितनी वैकेंसी किसमें है तो आप इस वीडियो में स्क्रीनशॉट लेके उसको सेव कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं न्यायिक अकादमी जो है लिपिक ग्रेड सेकंड की टोटल आठ वैकेंसी हैं और ये आप देख सकते हैं इसके अंदर किसमें कितनी वैकेंसी दी गई है। और कनिष्ठ सहायक रिक्तियों की अगर हम बात करें तो अठारह पोस्टें आप देख सकते हैं, टोटल वैकेंसी जो है अठारह इसके अंदर दी हुई है।
अब हम बात करते हैं जिला न्यायालयों की लिपिक ग्रेड सेकंड की रिक्तियों की बात करते हैं हम। जी डिस्ट्रिक्ट वाइज ये दी हुई है और आप देख सकते हैं अजमेर में 76, अलवर में 87, बालोतरा में इक्यावन है, बारह में 19, भरतपुर में 28, भीलवाड़ा में सत्तावन, बीकानेर में उनतीस, बूंदी में 25, चित्तौड़गढ़ में सैंतीस, चूरू में 25, दौसा में 16, धौलपुर में 23, हनुमानगढ़ में 16, जयपुर मेट्रो में 10, जयपुर डिस्ट्रिक्ट में तिरसठ, जैसलमेर में 11, जालोर में 31, झालावाड़ में 27, झुंझुनू में 19, जोधपुर मेट्रो में 27, जोधपुर डिस्ट्रिक्ट इकतीस, करौली 12, कोटा में बयालीस, मेड़ता में 24, पाली में उनचालीस, राजसमंद में इकतीस, सवाई माधोपुर में 15, सीकर में 48, सिरोही में 11, गंगानगर में 34, टोंक में 22 और उदयपुर में 70। टोटल एक हज़ार छप्पन वैकेंसीज ये आप इसके अंदर देख सकते हैं जो लिपिक के लिए दी हुई है। अब आगे बात करते हैं, देखिए जिला रिक्तियों में अलग से भी निकाली हुई है आबू रोड ब्लॉक एरिया के लिए, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप और इस स्क्रीनशॉट लेकर आप देख सकते हैं इन वैकेंसियों के बारे में। नॉन टीएसपी एरिया की बात करें अगर हम, तो नॉन टीएसपी एरिया में भी आप देख सकते हैं टोटल 333 वैकेंसी ये यहाँ पर दिखा रहा है। और अब आगे हम बात करते हैं इस राजस्थान high court ldc के वैकेंसी में टीएसपी एरिया की भी दिखाई हुई है टोटल। और ये आपकी वैकेंसी थी राजस्थान high court ldc की जो वैकेंसी जिसके फॉर्म 30 तारीख से शुरू हुए हैं, 19 मार्च को नोटिफिकेशन आया है और ये लगभग 27 अप्रैल तक आप फॉर्म इसके फिल कर सकते हो। तो विद्यार्थियों देरी मत करो, फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। अगर हम इसके पे ग्रेड की बात बताना चाहता हूँ, अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं दो वर्ष तक चौदह हज़ार छः सौ रुपये मिलेंगे और उसके बाद नियमों के अकॉर्डिंग बीस हज़ार से लेकर पैंसठ हज़ार नौ सौ तक इसका मानदेय होगा, जितनी आपकी सर्विस काउंट होंगी। तो आपको यह मेरा वीडियो कैसा लगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अच्छे अच्छे कमेंट कीजिए। नेक्स्ट वीडियो के साथ कल आपको ज़रूर मिलूंगा। जय हिंद, जय भारत।